Hello friends, आज हम बात करेंगे how to make a sector box, क्योंकि फ्रेंड्स सेक्टर बॉक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है और मोस्टली हर किसी घर में टीवी के साथ सेक्टर बॉक्स ज्वाइन होता है। अगर फ्रेंड्स हम सेक्टर बॉक्स मार्केट से लेने जाते हैं तो उसकी जो कॉस्ट है वो कॉस्ट आपको 500 से 600 रुपये पड़ता है। लेकिन आज जो मैं आपको बताऊंगा वो ट्रिक आपको 200 से 250 में आप सेक्टर बॉक्स को ईजिली बना सकते हैं अपने घर के अंदर। और ये काफ़ी आसान है। अगर आप सोचते हैं कि कोई हार्ड है और हम इसे नहीं कर सकते हैं तो नहीं, ये काफ़ी ईजिली है और मैंने किया है, तो आप भी इसे कर सकते हैं और अपने घर में कम कॉस्ट में इसे लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए आइए अब अपने इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आगे आने वाली और भी वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिल सके, और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें। तो चलिए आइए अब स्टार्ट करते हैं सेक्टर बॉक्स किस तरह से बनाते हैं। तो सबसे पहले आपको एक चाहिए डिब्बा खाली, जो कि 20 रुपये में आता है, 15 से 20 रुपये में ये आपको बॉक्स मिल जाएगा, ईजिली मार्केट में अवेलेबल होता है। तो इस बॉक्स को हम लेते हैं। उसके बाद हमें चाहिए फ्रेंड्स एक पावर सप्लाई किट, जो कि आपको मार्केट में इसी तरह से मिलेगा कार्ड की तरह। इसमें एक कनेक्टर होता है और अगर आप मार्केट में जाएं और बेस्ट क्वालिटी चाहिए तो आप बोले 0.7 का मुझे एक पावर सप्लाई दे दीजिए सेक्टर बॉक्स का, तो इस तरह का आपको ये मिलेगा। आप इसे देख सकते हैं ये किस तरह का है। तो ये इसकी जो कॉस्ट है वो आपको 30 से 40 रुपये तक मिल जाता है। ये अगर आप ज़्यादा आपके इधर देते हैं तो उसका नहीं पता, लेकिन मैं ये जो लाया हूँ 40 रुपये में लाया हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। और अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका दूसरा पार्ट। तो ये है, इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो ये वाला सर्किट है, इसे बोलते हैं कार्ड, जिससे कि हमारी जो टीवी है उसमें इसके थ्रू सिग्नल आता है और यहीं से ऑपरेट होता है। तो ये जो है ये थोड़ा कॉस्टली हो सकता है आपके लिए। तो इसका जो रेंज है ये 150 रुपये का आता है। इसमें सारा कुछ होता है, पीछे जैसे देख सकते हैं इसके कनेक्टर हैं मेल और फीमेल, जो कि टीवी के साथ हमारा कनेक्ट होता है। और ये जो है कनेक्टर ये हमारा एंटीना के साथ सीधा लिंक करते हैं इसको, और उसके बाद हम इसे अपने सेक्टर बॉक्स में फिट करते हैं। तो ये हो गया हमारा पार्ट नंबर 2। अब बात करते हैं हमारा तीसरा पार्ट। तो तीसरा पार्ट जो है हमारा वो इसमें ये है कंट्रोलर, जिससे कि हम इसके साउंड को तेज़ कम कर सकते हैं, ज़्यादा कम कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारे चैनल को डिस्प्ले किया जाता है कि चैनल नंबर कितना है, चैनल नंबर 2, 4। और ये आप अगर आप देख सकते हैं ध्यान से तो ये देखिए इसमें जो ब्लैक कलर का ये लगा हुआ है, इसे कहते हैं सेंसर, रिमोट सेंसर है ये, जिससे कि हमारा सेंसर चैनल को चेंज करता है और दूसरे पे ये जंप करता है। तो ये हो गया हमारे तीन चीज़ टोटल, जैसे कि मैंने आपको दिखाया कंट्रोलर, कार्ड और उसके बाद ये हमारा सप्लाई। तो ये तीन चीज़ सबसे इम्पॉर्टेंट है। और ये जो आपको है 250 और 200 से 250 रुपये में ये आपको मिल जाता है। और कंट्रोलर का अगर आप कॉस्ट पूछ रहे हैं तो कंट्रोलर का कॉस्ट है 40 रुपये। तो फ्रेंड, जैसा कि आप सब देख सकते हैं ये बॉक्स है और इस बॉक्स में बस मैंने जो चेंज किया वो इसमें मैंने इसकी कटिंग की है ताकि इसमें आसानी से फिट आ सके। तो सबसे पहले हम अपना कार्ड को लेंगे और इस खाली बॉक्स में मैंने एक पेपर लगा रखा है नीचे ताकि अच्छा लुक इसका हो सके। तो इसको सबसे पहले हम यहाँ पे इस तरह से करके आप मार करके दो कटिंग बना सकते हैं ताकि इसमें आसानी से फिट हो, ताकि हमारे यहाँ से टर्मिनल बाहर आ सके ईजिली। तो मैं इसे इसमें फिट कर देता हूँ। देखिए इस तरह से ये इसमें फिट हो गया। ये देखिए, जैसा कि आप सब देख सकते हैं इसमें ये इसके चार कनेक्टर हैं और ये इसके सिग्नल है जहाँ से इसमें सिग्नल जाएगी। तो ये हमारे यहाँ पे फिट हो गया। अब बात आता है पावर सप्लाई की। तो ये हमारा पावर सप्लाई है जो कि ये हमारे 200 जो पावर मेन पावर है उसको कन्वर्ट करके ये डीसी में हमारे सप्लाई को देगा। अब इसे हम इसे कनेक्ट कर देते हैं इसके साथ। तो ये इसमें ये इसका सप्लाई इसमें मैंने कनेक्ट कर दिया। आप देख सकते हैं कि ये इसके साथ कनेक्ट हुआ था, पहले कनेक्टर दे रखा हमारे पावर सप्लाई के अंदर, इसमें फिक्स होता है ना कि इसे आप निकाल सकते। तो ये हमारा हो गया फिक्स। तो इसको इधर लगा देते हैं। उसके बाद हमारे पास यह है कंट्रोलर। इसमें यह जो है ये साउंड को तेज़ कम करने के लिए होता है और ये फ्रीक्वेंसी का होता है। और ये जो देख रहे हैं आप, साउंड को तेज़ कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। मेन मेन्यू का है, चैनल आगे और पीछे कर सकते हैं। इसमें सारे फंक्शन अवेलेबल है। ये हमारा सेंसर है, ये एलईडी है। तो इसको मैं अपने बॉक्स में इस जगह पे फिक्स कर देता हूँ। ये देखिए, इसको यहाँ पे मैंने फिक्स कर दिया। ये देखिए, ये यहाँ पे फिक्स हो गया इजीली। और ये हमारा लग गया कार्ड। Then ये हमारा हो गया पावर सप्लाई। अब हम इसे लगाते हैं अपने कार्ड के साथ। तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं यहाँ पे ये कनेक्टर दे रखा है और हम इस कनेक्टर के साथ इसे अटैच कर देते हैं। आराम से करें, अगर आप यहाँ पे फोर्स लगाते हैं तो टूट जाएगा, तो आपको ये नुकसान हो जाएगा आपके 150 रुपये का। तो ये मैंने इसके साथ इसको फिक्स कर दिया। तो ये हो गया हमारे सारे कुछ सेट। बस आपको इतना ही काम करना है इसके साथ और कुछ नहीं करना। तो आप देख रहे हैं कितना ईजिली हमने इसे सेट कर दिया है। तो सबसे पहले हमने कार्ड लगाया, then उसके बाद हमने कंट्रोलर लगाया यहाँ पे। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है कंट्रोलर यहाँ पे हमने सेट किया है। उसके बाद हमने एक पावर सप्लाई लगाया है। अब जो मेन काम है वो हमें इसे सप्लाई देना है कि सप्लाई बिजली से कहाँ देना है।
उसके बाद फ्रेंड ये हमारा है ऑन ऑफ का बटन। ये देखिए, ये जो है हमारा ऑन और ऑफ का बटन है जिसे कि हम लगा सकते हैं। ये देखिए इसमें ये ऑन और ऑफ का, इसमें एक स्प्रिंग होता है, वो स्प्रिंग नहीं है, गिर गया है। तो ये ऑन ऑफ बटन, अगर आप ऑन ऑफ बटन नहीं लगाना चाहते हैं तो ये देखिए ये सप्लाई है पॉजिटिव और नेगेटिव, इन दोनों टर्मिनलों को आप इस जगह कनेक्ट करना है आपको। या तो आप देखिए ध्यान से, ये इस जगह, इसमें मैंने ग्लू गन लगा दिया था ताकि ये चिपके ना। अगर आप चाहें तो इसे डायरेक्ट भी कर सकते हैं, इन दोनों टर्मिनलों के साथ इसे ऐड करें और सप्लाई दें। तो चलिए मैं आपको ऐड करके दिखाता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पे लगा लेते हैं अपने इस सप्लाई को। तो इसको देखिए मैंने इस तरफ फिट किया है, यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको फिट कर दिया है। अगर आप चाहें तो यहाँ पेच लगा सकते हैं ताकि ये और भी अच्छा दिख सके। तो इसको मैं यहाँ पे सोल्ड कर लूँगा। इसको मैंने यहाँ पे इसके साथ सोल्ड कर दिया। सोल्ड करने के बाद फ्रेंड्स ये फिट हो गया। पूरी सर्किट आप देख सकते हैं ये कितना आसानी से सारे लग चुका है। अब जैसा कि देख सकते हैं ये है इसकी सप्लाई जो कि इसके साथ कनेक्ट हो गया है, ये इसके साथ यहाँ से कनेक्ट हो गया। अब मैं सप्लाई दूंगा और आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ क्या ये वर्किंग है या नहीं। तो ये देखिए मैं इसे यहाँ से सप्लाई दे रहा हूँ, ये दे दिया मैंने इसे सप्लाई, और ये रही इसकी वायर जो कि यहाँ से कनेक्ट हो रहा है इसके साथ। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये चल रहा है या नहीं। तो सबसे पहले हम इसके इस बटन को ऑन करेंगे। तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने इसका बटन को ऑन कर दिया है और आप सभी देख सकते हैं कि इस पे जो आ रखा है 61 नंबर चैनल खुल रखी है इस पर। तो ये देखिए ये 61 हो गया है। अगर आप चाहें तो इसे चेंज कर सकते हैं। अब मुझे 61 से करना है 62। तो आप 62 करने के लिए क्या करेंगे, ये देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ से आप इसको चेंज कर सकते हैं। ये देखिए 62 हो गया चैनल नंबर। ये देखिए यहाँ से 63, 64, 65। तो आप जिस पे चाहें उस पे आप इसे चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये है आपका पूरा का पूरा सेक्टर बॉक्स जो कि हमने आपके सामने बनाया है। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स आपको कैसा लगा मेरा ये वीडियो, आप कमेंट करके आप हमारे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर भी कर सकते हैं। और फ्रेंड्स सबसे इम्पोर्टेंट जो मैं आप है वो है, मैंने आपको ये नॉलेज दिया इतना अच्छा, तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें, ताकि इसी तरह का जेन्युइन वीडियो मैं आपके साथ शेयर करता रहूं, जिससे कि आपका फ़ायदा हो। तो अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अभी जो मैंने आपको दिखाया पावर सप्लाई, उसे आप किस तरह से घर बैठे डिज़ाइन कर सकते हैं और अपने सर्किट के साथ यूज़ कर सकते हैं। अगर हमारे जो सेक्टर बॉक्स में जो बड़ी फॉल्ट है वो फॉल्ट होता है उसका फूक जाता है, तो आप उसे किस तरह से रिपेयर कर सकते हैं और किस तरह से इसे बना सकते हैं, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो thank you very much friends watching this video.